हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप? I hope कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे। तो ये दोपहर का vlog मैंने स्टार्ट किया, मतलब मैं दोपहर से स्टार्ट किया। अचानक से मेरे दिमाग में आया कि मुझे अपना vlog स्टार्ट कर देना चाहिए। और मैं सो के जगी, मैंने मुंह भी नहीं धुला, कुछ भी नहीं किया। पहले मैंने सोचा कि मैं अपना पेटीकोट सिल लूँ, और ये ऊपर का मैंने सिल लिया है, नीचे का मैं नहीं सिल पाई हूँ। तो मैंने सोचा कि मैं आज ही सिल लेती हूँ। और जैसा कि आप लोग देख पा रहे होंगे कि नीचे का नहीं सिला हुआ है और ऊपर का वो जो फोल्ड करके डोरी बनाने वाला है ना, इसमें डोरी डालते हैं, तो उसको भी मैंने नहीं सिला है। बस मैंने ज्वाइंट ज्वाइंट जो था ना पेटीकोट के टुकड़े, वो सारे मैंने जोड़ लिए। और अब मैं जा रही हूँ नीचे का सिलने, क्योंकि मैं चाहती तो मैं ऊपर का भी सिल सकती थी, लेकिन ना सिलने का कारण ये था ना कि मैं दोपहर में सो गई, काम करके आई और मैं सो गई। उसके बाद ना मैं शाम को जगी, तो शाम को ना थोड़ा थोड़ा अंधेरा हो गया था और फिर मुझे खाना भी बनाना था। तो इसकी वजह से मैंने सोचा कि जो भी थोड़ा बहुत टाइम है उसी में थोड़ा सा नीचे का ही सिल लेती हूँ, क्योंकि नीचे का सिल लूँगी तो कल सुबह ऊपर का सिल लूँगी तो बहुत ईजी से हो जाएगा। क्योंकि मैं चाहूँ तो पेटीकोट बहुत आसान होता है, एक ही दिन में सिल लूँ, लेकिन मुझे ना काम करने के बाद बहुत थकान सी महसूस होने लगती है और फिर ना मुझे नींद आने लगती है, तो मैं सो जाती हूँ। तो इसकी वजह से मैं सिलाई वगैरह का काम 2 से 3 दिन में करती हूँ कि आराम से अपना धीरे धीरे सिलूँगी और कोई दिक्कत भी नहीं होती। और यहाँ पे मैंने ना अपनी सिलाई मशीन को निकाल के बेड पे रख लिया है और ये उसकी पट्टी है जो ऊपर से पेटीकोट के डोरी बनाने के लिए चाहिए, जिसमें डोरी डालते हैं। और वहाँ पे मेरा ट्राइपॉड पड़ा हुआ है। ट्राइपॉड मैं सोच रही थी कि मैं फ़ोन सेट कर दूं, बट इसलिए नहीं किया क्योंकि ज़्यादा रिकॉर्ड तो कुछ करना नहीं था, बस 2-4 मिनट ही रिकॉर्ड करना था मुझे, और मुझे ज़्यादा कुछ सिलना भी नहीं था कि मैं नहीं उसको सेट कर दूं। तो इसी वजह से ना मैंने हाथ से ही थोड़ा बहुत रिकॉर्ड कर लिया। और मुझे ना पेटीकोट के नीचे की जो लाइनिंग होती है ना, वो सीधे सीधे बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती। वैसे तो वो ईज़िली तरीके से बन जाती है, लेकिन ना मुझे जिग जैग बहुत पसंद है, तो मैं इसको ना एक बार सीधे से कर लूँगी और उसके बाद वापस से जिग जैग टाइप का कर लूँगी। और ये ना अंधेरा होने की वजह से क्लियर नहीं आ रहा है क्योंकि मैं कमरे में सिल रही हूँ और इसकी वजह से आपको नहीं दिख रहा होगा, लेकिन फिर भी ध्यान से देखिएगा। तो मैंने जिग जैग की एक लाइन पूरी कंप्लीट कर ली है और अब मैंने जिग जैग की दूसरी लाइन बना रही हूँ और ऐसे इसी तरह 2-3 लाइनिंग और बना लूँगी। और उसके बाद ना मैं पेटीकोट थोड़ा सा सिलने के बाद चली गई खाना बनाने। बर्तन वर्तन मुझे नहीं धुलना था क्योंकि ऑलरेडी मैं धुल ली थी, सब कुछ काम ओके था, बस सिर्फ खाना बनाना था। तो मैं खाना बना ली, बर्तन धुल ली। और फिर जैसे ही रात को ना सोने के लिए आई, मतलब सोने के लिए क्या आई, जैसे ही काम करके मैं खाली हुई ना, तभी मेरे हाथ में ना मधुमक्खी ने काट लिया। अब आप लोग सोच रहे होंगे कि मधुमक्खी कहाँ से आ गई, तो आप लोगों की जानकारी के लिए मैं बता दूं कि मेरे घर में ही ना, मतलब मेरे घर के आंगन में मधुमक्खी ने छत्ता लगा रखा है और ये जब मन करता है तो हर किसी को काटती रहती है। और अब मैं अपने ब्लॉग का यहीं एंड करती हूँ।